बेहद अहम खबर इस वक्त की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पद्म पुरस्कारों के लिए लोगों से नामों के सुझाव मांगे हैं। pm modi ने ट्वीट करते हुए लोगों से 15 सितंबर तक जमीन से जुड़े असाधारण काम करने वाले लोगों को नॉमिनेट करने की अपील की है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करते हुए कहा है कि देश में बहुत से प्रतिभाशाली लोग हैं जिनके बारे में हमें ज्यादा जानकारी नहीं मिल पाती, लेकिन वो जमीन से जुड़े हुए लोग हैं और लगातार काम कर रहे हैं। प्रधानमंत्री मोदी ने ट्वीट करते हुए लिखा है, भारत में बहुत प्रतिभाशाली लोग हैं जो जमीनी स्तर पर बेहतरीन काम कर रहे हैं, लेकिन अक्सर हम उनके बारे में ज्यादा सुन या जान नहीं पाते। क्या आप ऐसे प्रेरणा देने वाले लोगों को जानते हैं? आप ऐसे लोगों को पद्म पुरस्कारों के लिए 15 सितंबर तक www.padmaaward.com.gov.in पर नॉमिनेट भी कर सकते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने खुद इस बात की जानकारी दी है कि जो जमीन से जुड़े ऐसे प्रतिभाशाली लोग हैं जो लगातार काम करते जा रहे हैं, उन्हें आप पद्म पुरस्कारों के लिए नॉमिनेट भी कर सकते हैं। और इसके लिए उन्होंने कहा भी है कि आप www.padmaaward.gov.in पर नॉमिनेट कर सकते हैं। यानी कि लोग अगर चाहते हैं कि उनके इर्द गिर्द कुछ ऐसे प्रतिभाशाली लोग हैं जो लगातार काम कर रहे हैं, तो padma award के लिए उन्हें नॉमिनेट लोग खुद कर सकते हैं। अमिताभ सिन्हा हमारे वरिष्ठ सहयोगी इस वक्त हमसे सीधे जुड़ रहे हैं। अमिताभ, ये एक नई बात ट्वीट के जरिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कही है, क्या मकसद इसके पीछे?
देखिए, नई बात नहीं है। प्रधानमंत्री ने जब से अपना कार्यभार संभाला है 2014, उन्होंने पुरानी परंपरा खत्म कर दी कि सरकार और या गृह मंत्रालय रिकमेंड करेगा उसी को पद्मश्री padma award दिए जाएंगे। प्रधानमंत्री पुरानी लीग से हटते हुए प्रधानमंत्री ने समाज के उस तमाम, अ, जो जिसे निचली कतार में कहते हैं, ट्राइबल एरियाज में काम करने वाले, उद्योग जगत में काम करने वाले, अनूठा काम करने वाले लोगों को, को उन्होंने प-, padma award देने की एक परंपरा शुरू की थी, उसको उन्होंने कायम रखा हुआ है। और हर साल प्रधानमंत्री खुद ट्वीट करके जनता से कहते हैं, आप अपने इलाके में कोई बढ़िया काम कर रहा हो, समाज सेवा का काम कर रहा हो और ल-, बिना किसी, बिना किसी स्वार्थ के लोगों की मदद कर रहा हो, तो ऐसे लोगों को आप नाम बढ़ाएं, सरकार उस पर फैसला लेगी। और पिछले पांच छह सालों की परंपरा देखें प्रशांत, तो ऐसे कई नए चेहरे आए हैं सुदूर नॉर्थ ईस्ट से भी और बाकी इलाकों से भी, जो, जो जिन्होंने समाज के क्षेत्र में काम करके आगे बढ़े हैं वो।
जी। बिल्कुल। जी।